दोस्तों, काजल कुमार साहब की एक और मीम आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो सीन है ये रेलवे डिपार्टमेंट का है और यहाँ पर एक महिला कर्मचारी अपने सीनियर ऑफिसर से एक डाउट पूछ रही है। एक्चुअली किसी ने उसे फ़ोन किया है और एक क्वेश्चन पूछा है जिसका आंसर उसे नहीं पता, तो वो अपने सीनियर ऑफिसर से पूछ रही है। ये क्या पूछ रही है ऊपर लिखा है, आप देख सकते हैं। सर, कोई रेलगाड़ी कितने बजे की है, ये पूछने के बजाय वो पूछ रहा है रेलगाड़ी कितने की है। पूछना चाहिए था कितने बजे की है रेलगाड़ी आज, लेकिन वो पूछ रहा है रेलगाड़ी कितने की है, यानी वो ख़रीदना चाह रहा है। तो यहाँ पर कार्टूनिस्ट जो है नरेंद्र मोदी जी को प्राइवेटाइजेशन के मुद्दे पर घेर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी देश में अब सब कुछ बेच रहे हैं। और लगभग हर विपक्षी पार्टी ने इस मुद्दे पर आवाज़ उठाई है कि जो नरेंद्र मोदी जी कहते थे कि मैं desh nahi bikne dunga, और रेलवे डिपार्टमेंट को लेकर भी उन्होंने कहा था कि मैं Railway Station पे ही चाय बेचा करता था, इसीलिए मैं काफ़ी एडिक्टेड हूँ इमोशनली वहाँ पे, तो कभी भी रेलवे का प्राइवेटाइजेशन नहीं हो सकता, ये मोदी जी ने कभी कहा था। तो अब वही प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं जिस पर काफ़ी सवाल खड़े हो रहे हैं। अब सरकार का पक्ष तो यही है कि प्राइवेटाइजेशन की वजह से इसमें नए इन्वेस्टमेंट्स आएंगे, जिसकी वजह से ये रेलवेज़ भी डेवलप होंगे और वहाँ पे और भी कई सारे रोज़गार पैदा होंगे। लेकिन दोस्तों, सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि क्या सरकार के पास इतना पैसा नहीं है कि वो खुद उसमें इन्वेस्ट करे और लोगों को जॉब्स दे, जबकि सरकार के पास इतना पैसा तो है कि वो गली गली में मोदी जी के बोर्ड्स लगाते हैं, होर्डिंग्स लगाते हैं, thank you Modi ji के। करोड़ों रुपये के एडवर्टाइजमेंट्स मीडिया को दिए जाते हैं, रैलीज में न जाने कहाँ कहाँ से लोगों को पैसे देकर बुलवाया जाता है। तो पार्टी के प्रचार के लिए इतना पैसा है, लेकिन क्या देश के रेलवे में इन्वेस्ट करने के लिए पार्टी के पास कोई पैसा नहीं है? ये सवाल हमेशा से ही बीजेपी पर खड़ा होता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या प्राइवेटाइजेशन के मुद्दे पर सरकार सही है या फिर विपक्ष सही है? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.